तो हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि जो moon plate लगता है spider में, मतलब spider में जो moon plate लगता है उसको कैसे मार्किंग करते हैं, कैसे बनाते हैं, और सेल जो बनाने के टाइम जो moon plate और spider लगता है उसको कैसे बनाते हैं। तो आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ, क्योंकि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था इसके बारे में बताइए। तो कुछ हार्ड नहीं है, बहुत सिंपल है, क्योंकि हार्ड लगता है क्योंकि जो लोग नए काम सीखते हैं उनके लिए थोड़ा बहुत हार्ड लगता है। तो वो वीडियो देखिए लास्ट तक, और वीडियो अच्छा लगे तो like comment share ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से जो है ये आपका सेल हो गया, और आप सामने से देखेंगे तो इस तरह से जो है इसमें spider लगा होता है। और यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि ये राउंड सर्कल ही हो, बीच में स्क्वायर में भी हो सकता है। तो जो मतलब स्क्रैप में मिलता है वो लग जाता है सेंटर में। सेंटर में बस क्या है, इसको सपोर्ट के लिए इन दोनों को जो है यहाँ पर रख के टैकिंग के लिए जो है बनाया जाता है। तो इसको देखिए, ये जो टुकड़ा है इसको बोलते हैं moon plate. Moon plate मतलब चांद के आकार का, मून मतलब होता है चंद्रमा, तो ये चांद के आकार का है प्लेट। और यहाँ पे बीच में थोड़ा सा इस तरह से कट किया जाता है ताकि कोई ज्वाइंट वगैरह हो, यानी कि मान लीजिए यहाँ पे ज्वाइंट है तो वो ज्वाइंट जो है इसके सेंटर में आ जाए, या फिर सेल नया फिटअप हुआ है, वहाँ पे बीच में ज्वाइंट है, वहाँ पे moon plate लगाना है, तो भी जो है सारे moon plate को इस तरह से कट किया जाता है कि विदाउट moon plate तोड़े हुए वेल्डिंग किया जा सके, मतलब इसके अंदर से भी रॉड डाल के अंदर से वेल्डिंग हो सकता है। तो इसको बोलते हैं moon plate. और इसको मतलब क्या कैसे बनाते हैं इसको, देखिए ये सेल हो गया, और सेल का जो है आईडी मालूम होना चाहिए आपको। सेल का आईडी मान लीजिए चार मीटर है, तो आपके हिसाब से जितना हो उतना देखिए, मैं खाली समझाने के लिए बता रहा हूँ। मान लीजिए सेल का आईडी चार मीटर है, आपको चार मीटर का moon plate बनाना है, तो आप दो मीटर का कंपास बांधिए किधर भी, कहीं पे भी, कहीं प्लेट पे या कहीं नीचे, दो मीटर का कंपास बांध के जो है इस तरह से घुमाइए। और इसका जो लेंथ है वो सेल के हिसाब से होता है, कहीं कहीं पे पाँच सौ एम एम लेंथ भी रखते हैं और कहीं कहीं पे छः सौ एम एम भी लेंथ रखते हैं। तो मैक्सिमम पाँच सौ या छः सौ ऐसे लेंथ रखा जाता है। तो ये चार मीटर इसका आईडी है सेल का, तो दो मीटर का कंपास बांधिए और घुमा दीजिए किसी पेपर पे या किसी पत्रे पे। तीन एम का पतरा होता है, दो एम का पतरा होता है, या कागज़ का ही मोटा कागज़ होता है उस पर ही इस तरह से घुमा दीजिए। उसके बाद छः, इससे ये जो हाइट है ये पचास रखिए और छः सौ का लंबा लंबा इस तरह से लाइन मार दीजिए। ये रेडियस मारने के बाद जो है, यानी चार मीटर आईडी है तो उसका दो मीटर का रेडियस मारिए और छः सौ एम लंबा रख के इस तरह से पचास एम कट कर दीजिए और यहाँ पे बीच में जो है नोज मार दीजिए। उसके बाद आप चार मीटर वाले आईडी के सेल में कहीं भी लगाएंगे इस तरह से तो ये जो है आराम से चिपक जाएगा और वहाँ पे आप दो टाइकिंग कर सकते हैं, यहाँ भी, यहाँ भी और पीछे बाजू भी। अगर नहीं चिपकता है तो इस तरह से जो है सी बनाया जाता है। इस तरह से सी बना के आप उसको जो है लगा के टैकिंग करके ठोक सकते हैं।
तो इस तरह से जो है moon plate बनाया जाता है। उस और एक बात मैंने आपको बताया नहीं, इसको जो है बनाने के बाद ये ऐसे जैसे मैंने बताया उसे बनाने के बाद जो है इसको टेम्पलेट कटिंग कर लें, चाहे दो एम या तीन एमएम के पतरे में, या तो कोई मोटा कागज़ हो, पुट्ठा हो, उसमें बना लें कटिंग करके, कट करके निकाल लें ग्राइंडर से या चाकू से। अगर प्लेट है तो ग्राइंडर से कटेगा, अगर पेपर है तो चाकू से या किसी ब्लेड से कट कर लें। उसके बाद इसको जो है किसी भी स्क्रैप में आप कटिंग करके निकाल सकते हैं। मान लीजिए कोई स्क्रैप, बहुत सारा स्क्रैप फेंका रहता है, उसी पर ले जाकर रखिए, मार्किंग कीजिए और गैस कटर से जो है कटिंग कर लीजिए। तो इस तरह से जो है moon plate कटिंग करके निकाला जाता है। उसके बाद अगर spider बनाना है तो spider में जो है चाहे आप सर्कल लगाइए चाहे स्क्वायर प्लेट लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। spider बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक कहीं भी नीचे प्लेट के ऊपर या नीचे एक से जो आईडी जितना दिया है चार मीटर, उतना आईडी घुमा लीजिए। मान लीजिए एक मैंने आईडी घुमा लिया चार मीटर का कंपास से, उसके बाद यहाँ पे moon plate रख दिया है, कहाँ पे सेंटर लाइन निकाले। अगर चार बनाना है, मतलब spider इसे बनाना है चार क्रॉस में, अगर छः बनाना है तो छः का भी बना सकते हैं। कहीं कहीं पे चार लगता है, कहीं कहीं पे छः का लगता है। तो मान लीजिए आपको चार ही बनाना है, तो आपने नीचे या कहीं प्लेट पे जो है इस तरह से दो मीटर रेडियस का घुमा दिए तो चार मीटर इसका आईडी हो गया। तो घुमा दिए, उसके बाद सेंटर लाइन निकाल लीजिए। सेंटर लाइन निकालने के बाद एक moon plate जो है यहाँ रखिए, एक moon plate जो है यहाँ रखिए आईडी मैच करके, जो आपने लाइन मारा है कंपास से उसको मैच करके जो है सेंटर लाइन मैच होना चाहिए, moon plate का सेंटर और सेंटर लाइन मैच होना चाहिए। तो वहाँ से आईडी मैच करके जो लाइन मारा आपने उसको मैच करके एक यहाँ रखिए, फिर एक इस सेंटर लाइन पे रखिए मैच करके, ये जो रेडियस है वो मैच होना चाहिए। और एक जो है यहाँ पे रखिए, अगर चार बनाना है तो ये चार के लिए मैं बता रहा हूँ, ये जो आईडी आपने मारा है ये चारों moon plate जो है इसको मैच होना चाहिए। उसके बाद आपने कोई सपोर्ट कटिंग किया होगा या प्लेट होगा तो प्लेट को रख दीजिए नीचे। अगर एक लंबा पाइप है आपका, मतलब यहाँ से लेके अगर यहाँ तक है, पूरा यहाँ तक पाइप टच नहीं होना चाहिए, बस इसके ऊपर थोड़ा चढ़ जाए ताकि टैकिंग जो है हो सके दोनों साइड में। अगर आप पाइप ज़्यादा निकाल देंगे तो प्रॉब्लम करेगा, तो पाइप खाली moon plate के हाफ ही रहे, मतलब आधे दूर तक ही रहे। तो ये एक लंबा पाइप अगर मिलता है तो ले लीजिए और यहाँ पे रख के इसके सेंटर से रख के इसको भी टाका मार दीजिए दोनों साइड, और यहाँ पर भी दोनों साइड टाका मार दीजिए और यहाँ पर भी टाका मार दीजिए। अगर थोड़ा बहुत moon plate बाहर भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है टैगिंग करने में, क्योंकि टैगिंग करने के टाइम हिल जाता है, थोड़ा बाहर भी चला जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो एक टैगिंग जो हो गया पाइप लंबा वाला, उसके बाद एक छोटा पाइप ले लीजिए, काट लीजिए, उसको इस moon plate पर रखिए थोड़ा चढ़ा के ऊपर तक, यहाँ से रख के उसके बाद सेंटर में यहाँ टाका मार दीजिए बराबर मजबूत, और यहाँ पर भी टाका मार दीजिए। इसी तरह से जो है यहाँ से सेंटर से आधा आधा पाइप काट लीजिए। इसी तरह से इसका भी एक पाइप बस सिंपल फुल रहता है। उसके बाद जितने भी पाइप डालेंगे आप आधा आधा ही रहेगा। अगर यहाँ लगाते हैं तो ये भी पाइप आधा ही रहेगा, यहाँ लगाते हैं तो ये भी पाइप आधा रहेगा, और यहाँ पर लगाते हैं तो ये भी पाइप आधा रहेगा। तो यहाँ चार के लिए मैंने बताया एक पाइप फुल हो गया। अगर फुल नहीं है तो भी चलेगा, आधा है तो भी यहाँ से लेके यहाँ तक होना चाहिए सेंटर तक। यहाँ सेंटर में बराबर मजबूत टैकिंग टैकिंग हो जाता है तो मजबूत हो जाता है। तो इसी तरह से जो है चारों को टैकिंग मार दीजिए और उसके बाद टाका मजबूत करने के बाद आप इसको हटा सकते हैं। और हटाने के बाद जो आपने यहाँ पे सर्कल लगाया है, जो आपने सर्कल लगाया है या तो जो स्क्वायर प्लेट है, कहीं कहीं पे स्क्वायर प्लेट भी लगाया जाता है इसे, ये जो लगा है उसको जो है इस तरह से मान लीजिए वहाँ पे रेडियस आपने मैच कर दिया, उसके बाद आपने हटा दिया। हटाने के बाद आपका ऐसा दिखेगा। उसके बाद आपने यहाँ से टेप पकड़ के पूरा देख लेना कितना है, जितना सेंटर आएगा उसका वहाँ पे मार लेना है। इस तरह से मान लीजिए इधर से सेंटर निकाल लीजिए और इसको दोनों को नापिए और यहाँ सेंटर निकाल लीजिए। जहाँ सेंटर आता है वहीं पे जो है जितना सेल का आईडी है उसका हाफ लीजिए, यानी चार मीटर आईडी है तो दो मीटर लीजिए, दो मीटर का कंपास बांधिए और उसके बाद घुमा दीजिए। यहाँ से घुमा दीजिए, अगर थोड़ा बहुत टैकिंग में टेढ़ा हुआ होगा तो वो जो है कट करके निकल जाएगा। तो एक बार पूरा spider बनने के बाद जो है कंपास यहाँ बांध के इस तरह से घुमाया जाता है। और ध्यान रहे कि जितना आपने आईडी मारा है उससे तीन एम एम छोटा ही रखना है, यानी कि ये जो मैंने दो मीटर कंपास बांधा था तो उसमें जो है डेढ़ एम एम कमी रखिए। आप अगर डेढ़ एम एम का रेडियस कम रखेंगे तो पूरा टोटल में तीन एम एम का कम आएगा, ताकि उसमें आसानी से घुस सके। हैमर से मार तो हैमर से मार के घुसाया जाता है, लेकिन आसानी से घुस सके। तो कंपास जो है सेंटर में पकड़ के जो है घुमा दीजिए, इसके ऊपर भी, इसके ऊपर भी, इसके ऊपर भी और इसके ऊपर भी। अगर बराबर मैच हो गया तो ठीक है, अगर नहीं मैच होता है तो जितना आउट है उसको जो है कटिंग करके अच्छे से साफ कर लें ग्राइंडिंग से। उसके बाद ये आपका spider तैयार है, आप इसको चार मीटर के सेल में जो है लगा सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों होता है। बाकी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें, comment करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो subscribe ज़रूर करें। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।